नमस्कार मैं हूँ रविंदर तिवारी और आप देख रहें इंडिया लाइब टीवी मेरे साथ मोजूद हैं दीपक मिश्राउट साका बाबा 342 बराज विदानसभा से बीजेपी के उमिद्वार हैं इनसे बात करेंगे कि आखरीकार तैयारिया कैसी चल रही हैं जिस तरीके से बीपक्ष के नेता इन पर आरो पात लगा रहे हूं पर भी बात करेंगे कि आखरीका क्या मामला है जब सबसे पहले आपका माज चनल में स्वागत है कैसी तैयारी चल रही है बहुत बहुत दिन्यवाद आपको अभी सुबह के साड़े साथ पज़ रहे हैं आप देख सक चनपूरतन सिवारी जी पुरदान अरविंद चौहान जी पुदान चौनुत्यारी जी पुदान इस तरह से शुबार शिंगी घरार मेरे बाबु जी के बडे परिदी लोग हैं कई बार पुदान रहे हैं और वो देखिए ना बालमी की समाज का वो खड़ा है मने जीके अ वोगते हैं कि साका सेवा करता है साटा सेवा तरेगा इसलिए मजहभी दिवारे में टूटी है और जाती की दिवारे जो जाती को आधार मान के राज निशी करते हैं वो दिवारे तार-तार हो गई है कोई समाज ऐसा नहीं है जो यहां खड़ा नहीं है बैठा नहीं है सब कर समान होता है राम समुझ यादो जी प्रधान देखे लें ऐसे में सब का आश्रिबाद मुझे है किसी भी पक्षी नेता से मेरे कल बात और कर साका बावों को थोड़ी डर लगने लग गया है जिस तरिके बड़े नेताओं को लेकर आ रहे हैं जिल्ली से लेकर करके मनोस्तिवारी को ब्रामडों को रिजाने के लिए मनोस्तिवारी का रोट सो करवारें इस पर क्या कहिंगे देखे जातिकी तो बात मैं करता ही नहीं और सामाधिक कार करता की कोई जाति होती ही हुँ जातिने पूछो साधू की सामाजीक कार करता और साधू किसी जातिका नहीं होता है अगर सामाजीक कार करता मैं हूँ और मैं जातिका ताधार पे सोचता हो, निर्णे लेता हो तो मुझे अपने घर रहना चाहिए और केवल पंडी जी लोगों को बुला के पड़ाम करके उनसे अपनी जात की बात बतिया के छोदेना चाहिए मैं घूमता रहता हूँ और लोगों को ये लगता है कि साका कभी जात के बाहरे नहीं है इसलिए लोग मुझे आतरवात देते हैं रही बात बड़े नेताओं के आने की तो वो कैम्पेणिंग करेंगे भारती जाए अब राजनात सिंग जी मनोज त्यारी जी आधनी नरंद्र मोदी जी वो सब कैम्पेणिंग अपने लोगों से मिले